नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज तीन मुद्दों की हम चर्चा करने जा रहे हैं। Bharat Jodo yatra के बाद Rahul Gandhi में नई ऊर्जा, मगर उनके सामने है प्रधानमंत्री Narendra Modi का दम। मुद्दा नंबर दो, 28 महीने तक पत्रकार सिद्दीक कप्पन को बगैर किसी गुनाह के जेल में रखा गया, मगर ये गोदी पत्रकार जो दंगाई से कम नहीं है, खुलेआम घूम रहे हैं। मुद्दा नंबर तीन, ये जो आम बजट आया है, क्या ये चुनावी बजट नहीं था? आखिर क्यों इसमें किसानों की अनदेखी की गई, मजदूरों की अनदेखी की गई, आम इंसान की अनदेखी की गई? शुरुआत हम करना चाहेंगे Rahul Gandhi की Bharat Jodo yatra और प्रधानमंत्री Narendra Modi का करिश्मा, क्योंकि आप जानते हैं सवा साल रह गया है लोकसभा के चुनावों के लिए। Rahul Gandhi की Bharat Jodo yatra खत्म हो गई है। अब कांग्रेस के सामने बड़ा प्रश्न कि आगे क्या और आगे की रणनीति के जरिए क्या कांग्रेस दोबारा सत्ता में जगह बना पाएगी, क्योंकि उनके सामने है प्रधानमंत्री Narendra Modi का करिश्मा, जो एक बहुत ही कठिन चुनौती है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा के साथ।
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है, मैं कश्मीर में थी, श्रीनगर में जब इस Bharat Jodo yatra का समापन हुआ, इस यात्रा के जरिए Rahul Gandhi ने बहुत बड़ी लकीर खींची है, अपना नेतृत्व स्थापित किया है और एक मजबूत नेता के तौर पर सीधे-सीधे श्रीनगर से भी चुनौती दी अमित शाह, मोदी और इनकी पूरी की पूरी सरकार को, और इससे एक अपना एजेंडा सेट किया, एक ऐसा एजेंडा जिसके जवाब में मोदी जी के पास बस और बस अमृतकाल, अमृतकाल और अमृतकाल की दुहाई है। जुमले पर उतरी है मोदी सरकार, एजेंडा सेट Rahul Gandhi ने किया है। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पे?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एकला चलो रे से बात नहीं बनने वाली राहुल जी। बहुत जरूरी है कि आप क्षेत्रीय दलों से संवाद स्थापित करें। बहुत जरूरी है कि पार्टी के अंदर कई मोर्चों पर जो पार्टी दो फाड़ है उसे संबोधित करें और पार्टी के कुछ धड़ों में जो अहंकार पनप रहा है उसे खत्म किया जाए, क्योंकि अगर ये तमाम चुनौतियां बनी रहेंगी तो Rahul Gandhi किसी भी कीमत पर प्रधानमंत्री Narendra Modi को चुनौती नहीं दे सकते। इस मुद्दे पर उर्मिलेश जी, क्या है आपका पंच?
अभिसार, मैं समझता हूँ कि Rahul Gandhi ने इस Bharat Jodo yatra के जरिए एक जबरदस्त गुडविल अर्जित किया, इसमें कोई दो राय नहीं। इसमें मतलब मुझे लगता है कि किसी को शायद ही मतभेद हो, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को भी महसूस जरूर हो रहा होगा कि Rahul Gandhi वो नहीं Rahul Gandhi हैं जो पहले हुआ करते थे, जिनका वो काफ़ी मजाक उड़ाते थे। लेकिन Rahul Gandhi के सामने सबसे बड़ी परेशानी यह है कि इस गुडविल के बावजूद उनके पास राजनीतिक आधार जो है वह इतना नहीं है कि वो मोदी साहब को चुनौती दे सकें तब तक जब तक विपक्ष की बड़ी एकजुटता कायम नहीं होती।
हम बात करेंगे विपक्षी एकता की, एकजुटता की। भाषा में आपसे शुरुआत करना चाहूंगा। देखिए, जनवरी वो महीना है जब राम मंदिर के कपाट खुलने वाले हैं। मैं बार-बार इसका जिक्र करता हूं क्योंकि आप भी जानती हैं कि उससे एक महीने पहले तीन अहम राज्यों में चुनाव है जहां सीधी टक्कर है BJP और कांग्रेस के बीच, यानी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हिंदी भाषी राज्य हैं। यानी कि मीडिया पूरी तरह से मोदीमय हो जाने वाला है, भगवामय हो जाने वाला है।
जी,
और फिर आप कल्पना भी नहीं कर कर सकते कि जनवरी में मीडिया का क्या माहौल होगा।
क्या होगा? जी।
ऐसे में Rahul Gandhi जो मुद्दे उठा रहे हैं, और आप तो गई हैं जमीन पर, आपने कवर किया है, क्या Rahul Gandhi के पास वो एक्स फैक्टर है जहां वो दम दिखा पाएंगे?
देखिए मुझे देखिए देखिए मुझे लगता है देखिए मुझे लगता है एक्स फैक्टर है नहीं है, ये तो खैर एक साल डेढ़ साल का सफर तय करेगा।
हम्म।
लेकिन एक बात जो बहुत अहम है जिस पे हमें ध्यान देने की जरूरत है, जिसका जिक्र उर्मिलेश जी ने भी किया अपने पंच में, वो सबसे बड़ी बात है विपक्षी एकता की।
हम्म।
अब आप देखिए अडानी जी के ऊपर जो सारा हंगामा है संसद के भीतर, मोदी जी के प्रिय उद्योगपति के ऊपर, उसको लीड करने का काम इस समय कांग्रेस ने किया और सारे विपक्षी दल उस बैठक में शामिल हुए।
हम्म।
मेरा ये कहना है कि ये जो सारा का सारा परिदृश्य है, ये हमें इस लिहाज से देखना है कि Bharat Jodo yatra में Rahul Gandhi ने जो एक अपनी लीडरशिप एस्टैब्लिश की, क्योंकि वही पहले शख्स हैं जो क्रोनी कैपिटलिज्म, लूट और बेरोजगारी वाले मुद्दे पे सवाल उठा रहे थे, सीधे सीधे नाम लेकर बात कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद जब ये सारा का सारा ताश पे खड़ा हुआ महल ढहने लग गया, रैंकिंग नीचे से नीचे आने लग गई, तब आप देखिए तमाम विपक्षी दल उनके साथ खड़े हुए हैं और ये पता चलता है कि आपको आने वाले दिन में एक माइलेज मिलेगी इन तमाम मुद्दों पर, जो हम आगे भी अपनी चर्चा करेंगे कि Rahul Gandhi, कांग्रेस और विपक्षी दल इसे नकार नहीं सकते इन मुद्दों पर एड्रेस किए बिना।
हम्म। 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 ठीक है, ठीक है। तो तो यकीनन जो Rahul Gandhi का शुरू से एक पंच रहा है कि सूट बूट की सरकार, मोदी के मित्र बनाम प्रधानमंत्री Narendra Modi का उग्र हिंदुत्व का नारा जो आने वाले दिनों में और उग्र होने वाला है। मगर मैं आपसे एक सवाल यहां पर पूछना चाहता हूं उर्मिलेश जी, Rahul Gandhi की एक और चुनौती है, क्योंकि अगर आप समानांतर तौर पर देखें, और आपने एक जिक्र भी इसका अपने शोज में भी किया था कि बिहार में कास्ट सेंसस खत्म होने वाला है। बहुत ही उग्र तरीके से क्षेत्रीय नेता उभर रहे हैं, चाहे वो Akhilesh Yadav हों, तेजस्वी यादव हों।
उत्तर प्रदेश में गर्व से कहो हम शूद्र हैं, इस तरह के नारे सामने आ रहे हैं। रामचरितमानस को लेकर एक विवाद पैदा हुआ है, एक क्षेत्रीय संप्रभुता, वर्चस्व की लड़ाई भी, जातीय वर्चस्व की लड़ाई सामने आ रही है। Rahul Gandhi तो मुझे यहां पर भी कहीं नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो क्या Rahul Gandhi ऐसे में पिछड़ तो नहीं जाएंगे इसमें?
देखिए, आपने जिन प्रदेशों का नाम लिया जहां असेंबली इलेक्शंस हो रहे हैं अभी 2023 के शुरू में, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये हिंदी भाषी इलाके हैं और यही हिंदी भाषी तीन ऐसे राज्य हैं जहां कांग्रेस जो है वो BJP के मुकाबले में है।
हम्म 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 बिल्कुल।
यही केवल जो दूसरे बड़े प्रदेश हैं जहां लोकसभा की सबसे अधिक सीटें हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में लोकसभा की उतनी सीटें नहीं हैं जितनी सीटें अकेले तीन प्रदेशों में हैं।
हम्म जी हम्म हम्म
यूपी नाम का प्रदेश, बिहार और झारखंड 134 सीटें हैं।
हाँ।
134 सीटें जिन तीन प्रदेशों में हैं, वहां कांग्रेस के पास पिछली बार तीन सीट आई थी, अगर मैं भूल नहीं रहा हूं तो।
हम्म जी।
ओनली थ्री, 123 में थ्री सीट और 113 सीट्स आई थी एनडीए को, उसमें आप जेडीयू को निकाल दीजिए जो आज आरजेडी के साथ है, 22 सीट उसकी थी।
हम्म हम्म हाँ।
तो ऐसी स्थिति में जो असल दंगल है, सियासी दंगल, वो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड में है।
हम्म हम्म हम्म
और वो फिर आप देखिए बंगाल चले जाइए, बंगाल में अभी भी कांग्रेस कहीं नहीं है और और टीएमसी का जो क्रेज अभी है वो पूरी तरह खत्म नहीं हुआ है।
हम्म हम्म हालांकि उनकी नेता बहुत शांत हो गई हैं, नर्म हो गई हैं।
टीएमसी ही BJP को, हाँ, लेकिन लेकिन BJP के मुकाबले अगर बात आएगी तो अगर वो BJP के साथ अलायंस में नहीं उतरती हैं तो ये मानकर हम चलते हैं कि BJP के मुकाबले में बंगाल की जनता की नजर में शायद वही रहेंगी।
हम्म ठीक है।
और इसके अलावा दूसरी और पार्टियां, सीपीआईएम है, कांग्रेस है, वो तीसरे एक फ्रंट की बात कर सकती हैं।
हम्म ठीक है।
अब तो भविष्य की बात है। तो मेरा ये कहना है अभिसार कि हम गुडविल जो Rahul Gandhi ने अर्जित किया है उसको वो कैसे राजनीतिक आधार में कन्वर्ट करें, ये उनके लिए बहुत बड़ी अग्नि परीक्षा है।
हम्म हम्म ठीक है। मैं मैं हाँ ठीक है।
यूपी बिहार, और यहां पर आप आपने स्वयं कहा कि जो अभी जो इश्यूज चल रहे हैं उन मुद्दों पर कांग्रेस गोल हो जाती है।
हाँ बिल्कुल गोल हो जाती है। भाषा भाषा मैंने भी अपने पंच में कहा था कि आकला चलो रे वाली बात नहीं होने वाली है। इन क्षेत्रीय दलों से राहुल का कोई संवाद नहीं है। Rahul Gandhi की जो Bharat Jodo yatra की एक चीज मुझे हमेशा खटकती रही है कि वो पूरी तरह से राहुल सेंट्रिक है। राहुल चाहे जो भी कहें कि मैं देश को जोड़ना चाहता हूं, मगर वो पूरी तरह से राहुल, उनके करिश्मे, उनके इर्द गिर्द है।
जी।
वही उनकी राजनीति भी है।
जी।
पार्टी के अंदर भी उनकी अपनी एक खास कॉटरी है, एक खास गुट है जिनके साथ वो रहते हैं। वो एकांगी किस्म के व्यक्ति हैं। तो ऐसे में जब आप क्षेत्रीय दलों से संवाद कायम नहीं कर रहे हैं, तो आप क्या राजनीतिक दस्तक देंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि अभिसार, इसमें दो चीजें, दो पहलू हैं जो बहुत अहम पहलू आपने जिनका जिक्र किया, उनको उस लिहाज से अगर देखिए तो Bharat Jodo yatra निश्चित तौर पर, क्योंकि अब ये आप मान के चलिए कि जो इंडियन politics है वो पर्सनालिटी बेस हो गई है और मोदी जी के बरक्स अगर कोई लीडर नहीं है, लीडर की छवि नहीं है तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो गठबंधन और सारी चीजें दूसरे तरह से देखी जाती हैं, उनके खिलाफ निगेटिव प्रचार भाजपा सबसे ज्यादा करती रही है।
हम्म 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 हम्म
Bharat Jodo yatra से सिर्फ और सिर्फ एक फायदा है कि Rahul Gandhi एक बड़े कद के नेता, एक ऐसे नेता जिन्होंने जो कहा कन्याकुमारी से कश्मीर तक चल गए और इस मामले में उन्होंने अपना इतिहास बना लिया।
हम्म
और इस दौरान अगर आप ध्यान से देखिए तो जिन जगहों पे जो क्षेत्रीय दल थे, जो जिनके साथ वो पहले से संवाद में थे, उनसे उनका गठबंधन और मजबूत हुआ।
हम्म
लेकिन साफ ही साफ ये भी दिखाई दिया कि जिन इलाकों का जिक्र उर्मिलेश जी कर रहे हैं, वहां पर जो क्षेत्रीय दल हैं उन्होंने उनसे दूरी बनाई रखी। उत्तर प्रदेश में खाली जयंत चौधरी और इनके लोग शामिल हुए।
हम्म
ऐसे में पहली चीज, दो चेहरे सामने आने जरूरी थे भारतीय राजनीति में, हम पसंद करें ना पसंद करें, क्योंकि वो छवि बिल्कुल नीचे थी।
हम्म हम्म
दूसरी सबसे बड़ी चीज है कि अभी Rahul Gandhi की जो कोटरी जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, जिसको हम आप बहुत शिद्दत से मैं जमीन पर जाके महसूस कर रही हूं, आप भी देख रहे हैं, सब लोग महसूस कर रहे हैं, इनके अंदर जो ये दम्भ आ गया है कि हमने ये यात्रा कर ली, लिहाजा हमारे साथ ही सब लोग आए, यह एक बहुत नुकसानदेह प्रवृत्ति है जिसे अगर Rahul Gandhi ने कंट्रोल नहीं किया, और मुझे लगता है कल परसों जो संसद में हुआ अभिसार, वो हमें ध्यान देने की जरूरत है।
हम्म हम्म ठीक है। हम्म ठीक है।
संसद में जिस तरह से डायलॉग्स हुए, जिस तरह से मल्लिकार्जुन खड़गे, Rahul Gandhi खुद जाकर तमाम विपक्षी दलों से बैठे और बात की और उन्होंने बताया, मुझे लगता है कि हम आ, बात कर रहे हैं अयोध्या की, लेकिन उससे पहले जो ताश का महल उद्योगपति जी का गिर रहा है, उससे जो डिजास्टर पैदा होगा उसको अगर विपक्ष और कांग्रेस यूटिलाइज करती है, उसे एक बड़े मुद्दे के तौर पे पेश करती है, तो शायद ही विपक्षी एकता की जमीन हो सकती है जो दिखाई दे रहा है।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है। उर्मिलेश जी, मैं यहां पर आपसे एक चीज जानना चाहता हूं कि देखिए, पार्टी की एक सबसे बड़ी समस्या यह है Rahul Gandhi की कि आप लगभग हर राज्य में देखिए पार्टी दो फाड़ है। राजस्थान में Sachin Pilot बेतहाशा व्याकुल हैं। अभी कुछ दिनों पहले केरल के उनके एक नेता ने छोड़ी पार्टी, तो वो जो उन्होंने पार्टी छोड़ी उसे उन्होंने Twitter पर लाइक किया। अब ये इशारा कर रहे हैं वो क्या करना चाहते हैं Sachin Pilot. छत्तीसगढ़ में भी वही हाल है, वहां पर भी टीएस सिंह देव हैं, Bhupesh Baghel हैं। पंजाब में सत्ता क्यों गई थी आप भी जानते हैं। तो ये कांग्रेस की दिक्कत है, हर जगह दो फाड़ है। यहां तक कि यहां तक कि दिल्ली में भी अगर देखा जाए तो मीडिया स्ट्रैटेजी कोई और चला रहा है। मैं मानता हूं उग्र हुई है पहले से मीडिया स्ट्रैटेजी, पवन खेरा की वजह से, सुप्रिया श्रीनेत की वजह से, मगर फिर एक वो जयराम रमेश का भी एक, एक, एक शख्सियत है, उनका जो बोलने का तरीका, उनका अहंकार। तो दिक्कत यह है कांग्रेस हर तरफ दो फाड़ है, तो कैसे चुनौती देगी ये?
देखिए, बेसिक सवाल कांग्रेस पर आप उठा रहे हैं। आप देखिए, आज की तारीख में जिन प्रदेशों में कांग्रेस के फिर से सत्ता में आने की संभावना व्यक्त की जा रही है, वो कौन-कौन प्रदेश हैं?
हम्म हम्म
एक सबसे नंबर वन तो छत्तीसगढ़ है, जहां पर स्टेट गवर्नमेंट जो वहां की है, Bhupesh Baghel की अगुवाई वाली, आमतौर पे माना जा रहा है कि वो रमन सिंह की सरकार के मुकाबले उसकी परफॉर्मेंस वाकई अच्छी है।
हम्म हम्म।
तो वो किसानों के साथ सशक्त नेता भी हैं, हाँ जी हाँ, ओबीसी हैं, तो उन्होंने समीकरण भी तलाशे हैं और जमीनी काम भी किया है।
और वो सशक्त नेता भी हैं। हाँ, Bhupesh Baghel ओबीसी हैं। हम्म हम्म हम्म
लेकिन वहां भी कांग्रेस में टी, टी, टी एस सिंहदेव, अब उनका एक धड़ा है जो हर दिन रात को सपने देखता है कि हम कल मुख्यमंत्री बन जाएंगे।
हाँ। हाँ हाँ। अरे हिमाचल जहां सत्ता ही है वहां पर भी एक
हाँ, जा वहां भी, वहां भी
वहां पे
खेला चल रहा है।
तो अच्छा, मजे की बात है कि जब Rahul Gandhi की यात्रा आपको याद होगा
वहां पे भी चल ही रहा है।
हम्म हम्म हम्म
राजस्थान में दाखिल होने जा रही थी, उसके ठीक पांच दिन पहले Sachin Pilot और अशोक गहलोत में दोस्ती करा दी गई थी, दोनों ने हाथ उठा दिया था और सारे लोग जुट गए थे कि एकदम सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा।
हम्म हम्म
जैसे ही यात्रा राजस्थान से बाहर हुई, फिर सवाल उठने लगे, फिर गाली गलौज होने लगा।
हाँ हाँ।
तो मेरा ये कहना है कि ये एडहाकिज्म जो कांग्रेस पार्टी का है ये भयानक है।
ठीक है। हम्म
आज दूसरा स्टेट आप देख लीजिए मध्य प्रदेश, वहां बड़े नेता कौन है?
हम्म
Digvijaya Singh और कमलनाथ, दोनों की उम्र देख लीजिए और दोनों का सामाजिक आधार देख लीजिए।
हम्म हम्म हम्म
आप मध्य प्रदेश से आते हैं और मध्य प्रदेश जैसे बड़े प्रदेश में जहां पर इतनी बड़ी तादाद सबाल्टर्न समूहों की है, वहां पर कांग्रेस से कोई चमकीला नेता, कोई सितारा नेता नहीं उभर उभर, उभर पा रहा है।
ठीक है। हम्म हालांकि हालांकि मैं आपको मध्य प्रदेश
जैसा कि
लेकिन
की बात बता दूं, हाँ। मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है कि कमलनाथ जो जिनके बारे में एक शिकायत की जाती थी कि वो अमूमन दिल्ली में ही रहते हैं, पिछले तीन सालों से काफी एक्टिव हैं।
नहीं, काफी एक्टिव हैं, काफी एक्टिव हैं वो, मुझे ये मालूम है कि काफी एक्टिव हैं, लेकिन
हाँ हाँ हाँ
नहीं, और इसके अलावा
मेरा एक सवाल, एक सेकंड, मेरा एक सवाल है कि अगर सामाजिक तौर पे मध्य प्रदेश को देखा जाए, कांग्रेस को चाहिए था कि इन पांच सालों में कम से कम दूसरे नंबर पर ही कोई बड़ा नेता ही उभारते, वो काम नहीं किया कांग्रेस ने।
हाँ ठीक है। हम्म ठीक है।
और तीसरी बात, कर्नाटक एक ऐसा प्रदेश है जहां पार्टी की सरकार आने की संभावना सभी लोग व्यक्त कर रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म
इतनी बुरी सरकार BJP वहां चला रही है कि उसका फिर से लौटना असंभव।
हम्म वहां पर भी सिद्धरमैया बनाम डीके शिवकुमार है।
वहां पर दो वीके डी
हाँ,
हम्म हाँ
शिवकुमार, अब आप बताइए, ऐसी स्थिति में Rahul Gandhi एक पदयात्री, बेहद कामयाब पदयात्री, लेकिन राजनीतिक जमीन तलाशने में और राजनीतिक ढंग से काम करने
हाँ ठीक है ठीक
लेकिन देखिए
में एक दक्षता
है
अभी सर एक चीज
का अभाव
हाँ हाँ हाँ
मैं खाली कहना
दिखा दे, दिखाई देता है।
हाँ हाँ
चाहूंगी कि इस यात्रा के दौरान देखिए अब कांग्रेस जिस तरह से है उस पर हम अन, अंततः कितने समय तक चर्चा कर सकते हैं वो अलग बात है।
हम्म हम्म हम्म
कांग्रेस में दो फाड़ चार फाड़ उसका इतिहास ही रहा है, वो मोदी जैसा या BJP जैसी सरकार नहीं है या पार्टी नहीं है।
ठीक है। हम्म हम्म
लेकिन दूसरी जो बहुत अहम बात आप देखिए, Bharat Jodo yatra में जो कोशिश की गई, कितना इंप्लीमेंट होगी चुनाव बता देंगे, और खास तौर से कर्नाटक, मुझे लगता है कर्नाटक सबसे क्रिटिकल है कांग्रेस के लिए, क्योंकि भाजपा मान के चल रही है कि लव जिहाद, पर्दा, बुर्का सब पे खेलने के बाद भी कांग्रेस के पास एज है।
हम्म हम्म
मैंने खुद वहां बात की है लोगों से।
हम्म ठीक है।
इसमें Bharat Jodo yatra में कम से कम पोस्चरिंग के लिए आप माने, लेकिन वो पोस्चरिंग नहीं है।
ठीक है।
कोशिश ये की गई कि दोनों लोग एक तरफ ये चल रहे हैं, एक तरफ ये चल रहे हैं।
हम्म
आप सारे जितने नाम लिए अभी उर्मिलेश जी ने, सारे लोग अपने अपने राज्यों में, मध्य प्रदेश से लेके राजस्थान से लेके कर्नाटक तक में कोशिश ये की गई है।
हम्म चलिए। हम्म हम्म हम्म
और जहां तक अगर आप जमीन पे खबर देखिए तो वहां पर इंप्लीमेंट करने के लिए कोशिश, कम से कम कर्नाटक के बारे में मुझे जानकारी है, वहां पर दोनों के ज्वाइंट समन्वय बन के इंप्लीमेंट की बात है।
हम्म चलिए। ठीक है ठीक है, हाँ
वन लाइन, वन लाइन अभिसार, मुझे लगता है कि जो भाषा कह रही है बात बिल्कुल सही है, लेकिन कर्नाटक जैसे प्रदेश के कॉन्टेक्स्ट में पुरानी एक बात याद करूंगा कि कांग्रेस हाल के वर्षों में जीतती बाजी हारने के लिए मशहूर हो गई है।
हम्म नहीं, वो तो खैर उनकी दिक्कत हर स्टेट के साथ है, हरियाणा भूल गए आप।
हर स्टेट में।
चलिए, मगर हमें यह नहीं भूलना चाहिए, भाषा ने जिक्र किया जिहाद, लव जिहाद और वो हिजाब वाला विवाद। दरअसल यही मुद्दे आने वाले दिनों में उग्र होने वाले हैं जब आप उसे राम मंदिर के कपाट खुलने के साथ उसकी तुलना करें और प्रधानमंत्री Narendra Modi जब एक चेहरे के तौर पर उतरेंगे तो ये तमाम चीजें समानांतर तौर पर चलेंगी। क्या Rahul Gandhi जो कंसिस्टेंटली मोदी के मित्र उद्योगपतियों का मुद्दा उठाते रहे, क्या ये जनता में दस्तक देगा? इंतजार हमें करना होगा। अब हम दूसरे मुद्दे का रुख करते हैं जो सही मायने में एक बहुत ही शर्मनाक मुद्दा है। 28 महीने तक सिद्दीक कप्पन बगैर किसी गुनाह के जेल में रहते हैं और ये वो भारत है जहां पर 100 करोड़ की वसूली करने वाले तिहाड़ी पत्रकार प्राइम टाइम करते हैं और अब भी जहर बोते हैं। पत्रकारों के खिलाफ दंगा भड़काने को लेकर केस है, मगर वो अब भी जहर बो रहे हैं। यह है देश, यह है न्यू इंडिया। इस खबर का क्या पंच है, उर्मिलेश जी आपसे शुरू करेंगे।
अभिसार, मैं समझता हूं कि सिद्दीक कप्पन की जिस तरह से गिरफ्तारी की गई थी, आ, उस दलित लड़की की नृशंस हत्या बलात्कार के बाद उस घटना को कवर करने जा रहे थे और अचानक उस पत्रकार को इस तरह गिरफ्तार किया गया, इतनी केसेज यूएपीए लगा दिया गया, मनी लॉन्ड्रिंग का मामला लगा दिया गया और 28 महीने के बाद उनकी रिहाई हुई है। मुझे लगता है कि भारत के मेन स्ट्रीम मीडिया तो नहीं मैं कह सकता, लेकिन भारत के मीडिया में जो कोई सरकार पर सवाल उठाता है, जो कोई सही रिपोर्टिंग करता है, उन सब लोगों को सबक सिखाने के लिए एक प्रतीकात्मक कार्रवाई वो थी।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं शुरू करूंगी जो सिद्दीक कप्पन ने बाहर आके कहा कि बहुत मुश्किल दौर था लेकिन मैं डरा नहीं। और मुझे लगता है कि जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है, न्यूज़ क्लिक को भी जो इंटरव्यू दिया है, उससे एक चीज बिल्कुल साफ हो गई है कि ये जो हाथरस कॉन्स्पिरेसी योगी सरकार ने अपने दिमाग से बनाई थी, इसका सबसे बड़ा टेस्ट केस भारतीय पत्रकारिता में सिद्दीक कप्पन की गिरफ्तारी है। 28 महीने वो शख्स जेल में रहा, अपनी मां को खो दिया, पूरा परिवार परेशान रहा।
इसकी जवाबदेही कौन देगा? कौन लोग थे वे चेहरे? हमें आपको और सबको मिलकर सामने लाने पड़ेंगे। वो कॉन्स्पिरेसी क्या थी सिद्दीक कप्पन को जेल में रखने की? असल कॉन्स्पिरेसी पे बात होनी चाहिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है, यह है न्यू इंडिया का न्यू नॉर्मल, जहां पर दंगाई भड़काऊ पत्रकार जो हैं वो प्राइम टाइम पर हैं। वो अब भी हमारे समाज, हमारे बच्चों की नसों में जहर डाल रहे हैं अपने नफरती बयान, अपनी नफरती पत्रकारिता के जरिए। मगर एक पत्रकार जिसने अपना काम तक नहीं किया था, जो अपना काम करने जा रहा था, और सिद्दीक कप्पन एकमात्र पत्रकार नहीं, कई ऐसे पत्रकार हैं जो काम करना चाहते थे, उन पर एफआईआर दर्ज हो जाती है, उन पर ईडी के रेड मारे जाते हैं, इनकम टैक्स के रेड मारे जाते हैं, परेशान किया जाता है। तो यह है न्यू इंडिया का न्यू नॉर्मल। भाषा, आ, मैंने अभी अभी दो ही दिन पहले सुना, एक वो पत्रकार जो 100 करोड़ की वसूली करते हुए कैमरे पर पकड़ा गया था, 21 दिन तक तिहाड़ जेल में था, वो गोडसे को अप, बॉलीवुड का हीरो मान रहा था।
जी।
एक पत्रकार जिस पर दंगा भड़काने को लेकर केस है, वो अब भी वही बातें कर रहे हैं। मतलब आप सोच रहे हैं एक व्यक्ति और, और सिद्दीक कप्पन जो है वो एक राज्य का, केरल राज्य का एक पत्रकार था, राष्ट्रीय तौर पर भी नहीं था, मगर ये कितनी बड़ी ट्रावेस्टी है, कितना बड़ा अन्याय है। 28 महीने तक ये व्यक्ति जेल में रहा और वो दंगाऊ, दंगाई भड़काऊ जो है वो खुलेआम घूम रहे हैं।
28 महीने तक जेल में रहा? हाँ। नहीं, 28 महीने तक जेल में रहा अभिसार, सिर्फ यही नहीं, उसको जेल में रखने की साजिश क्या थी?
हम्म,
जिन लोगों ने साजिश की ना उनके नाम सामने आए, ना उनकी कोई जवाबदेही। लोकतंत्र तो अकाउंटेबिलिटी की बात करता है ना सत्ता से कि जवाबदेह कौन है।
हम्म,
अगर आपके खिलाफ मैं जाती हूं तो आपको एक पूरा का पूरा अधिकार है।
हम्म,
इसमें मुझे लगता है कि जो टेस्ट केस था, क्योंकि Siddique Kappan was a test case, मुसलमानों को, पत्रकारों को, मीडिया घरानों को एक संदेश देना, और मुझे तो इसलिए भी बहुत ज्यादा इसने परेशान किया क्योंकि हमारी और सिद्दीक कप्पन की गाड़ी आगे पीछे ही चल रही होगी। मैं भी हाथरस कवर करने जा रही थी।
हम्म,
वही समय है, वही टाइम है, और एक मुसलमान को सिर्फ इसलिए आपने उठा लिया कि वह कैसे हाथरस जा रहा है, और आपके दिमाग में है कि पूरी हाथरस कॉन्स्पिरेसी करनी है।
हम्म, हम्म,
एक दलित लड़की की जो बर्बर उसके साथ ट्रीटमेंट होता है, सामूहिक बलात्कार होता है, उस पर चर्चा करने के बजाय देखिए योगी सरकार का एडमिनिस्ट्रेशन पूरा का पूरा मामला डाइवर्ट करता है और एक बड़े पैमाने पर मैसेज देता है कि दलित एट्रोसिटी को कोई भी व्यक्ति और खास तौर से माइनॉरिटी का व्यक्ति कवर ना करे।
ठीक है। हम्म, हम्म, आपने, हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, आपने, आपने, आपने बात की, मैं नहीं भूला हूं, जब हाथरस हुआ था तो उस दौरान योगी सरकार को जो पूरा प्रोपेगेंडा था उर्मिलेश जी कि एक पूरी अंतर्राष्ट्रीय साजिश रची गई, एक पूरा टूल किट था, मतलब आपने इतने बड़े-बड़े बयान दिए, मगर जब मामला अदालत में आया तो उसका जिक्र तक नहीं।
ये एक जो साजिश है, ये बहुत बड़ी बात है।
मैं आपसे एक सीधा सवाल पूछना चाहता हूं, भाषा ने भी उसका जिक्र किया, सिद्दीक कप्पन पर यह जो एक्शन है, क्योंकि हम एक उमर खालिद को भी देखते हैं, हालांकि वो पत्रकार वाला मामला नहीं है, सिद्दीक कप्पन पर यह जो एक्शन हुआ है, क्या उसका गुनाह सिर्फ यह है कि वो मुसलमान है?
निस्संदेह इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती।
सबसे बड़ा गुनाह उसका यही है।
बिल्कुल बिल्कुल। और और मैं आपको बताऊं उमर खालिद खालिद के बारे में, उमर खालिद का भी शायद यही गुनाह है कि वो मुसलमान है और बेहद और बेहद और बेहद
हम्म हम्म नहीं, ऊपर से लेफ्टिस्ट है, वामपंथी है, मो, मो,
बेबाक है।
प्रतिभाशाली है।
मोदी जी की आलो, आल, का आलोचक है।
हाँ हाँ, कन्हैया कुमार उसी समय आपको याद होगा वो दोनों एक ही साथ उभरे थे। लेकिन मैं मैं उमर खालिद की पीएचडी थीसिस के बारे में मुझे मालूम पड़ा और उसके बारे में मैं जानकर दंग रह गया कि वो जेएनयू का one of the finest scholar, क्योंकि जिस व्यक्ति के अंडर में उसने पीएचडी की है वो मेरे जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में मेरे जूनियर थे कुछ साल, और वो बहुत ही टैलेंटेड प्रोफेसर हैं।
हम्म हम्म ठीक है।
और उस लड़के को गिरफ्तार किया गया पूरे करियर को ख़त्म करने के लिए ताकि वो प्रोफेसर ना बन सके और हजारों सैकड़ों लोगों को पढ़ा ना सके और इस तरह से एक तरह से समझदारी ना पैदा कर सके लोगों में।
हम्म हम्म हम्म
तो ये एक साजिश है। और दूसरी बात जो भाषा कह रही थी, मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि जिस वक्त हाथरस जाते समय उसको गिरफ्तार किया गया वो डाइवर्जन की एक टैक्टिस थी कि अचानक जो न्यूज़ का फोकस है, जिस तरह से खबरें आ रही हैं हाथरस को लेकर, और योगी सरकार मोदी सरकार दोनों पर सवाल उठ रहे हैं, गृह मंत्रालय पर सवाल उठ रहा है, उसको एक सेकंड सर, उसको डाइवर्ट किया जाए और बांट दिया जाए अटेंशन मीडिया का, जैसे अभी।
हम्म हम्म मैं हम्म हम्म हाँ, आपने आपने जो डाइवर्ट करने वाली बात कही है, मैं एक और शॉकिंग बात कहता हूं, और मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, मगर वो कैरवान में रिपोर्ट आई थी, चूंकि वो हमारी अपनी रिपोर्ट नहीं है।
हाँ।
उसमें हुआ यह था कि एक चैनल में एक पत्रकार थी, वो लगातार अपने ऑफिस को फोन कर रही थी भाषा कि पेट्रोल के जरिए हाथरस की गुड़िया को जलाया जा रहा है।
जी, जलाई जा रही है।
आप जानते हैं उस न्यूज चैनल ने फोन कॉल नहीं लिया, बाद में उस महिला पत्रकार को मजबूर होकर अपने Twitter टाइमलाइन पर उसे डालना पड़ा। What a shame, what a shame,
और और हाँ, और उसके बाद उसको साइडलाइन कर दिया गया, साइडलाइन बाहर बाहर हो गई वो।
उसे साइडलाइन कर दिया गया।
तो मैं कह रही हूँ कि ये जो टेस्ट केस है ना अभिसार, इस तरह से जब सरकार, और खास तौर से मैं यहाँ दर्शकों को ये याद दिलाना जरूरी है कि एक दलित बच्ची पर जब एट्रोसिटी होती है, वो मामला पूरा रफा दफा हो गया। आप ये सोचिए कितना बड़ा क्राइम है कि एक दलित लड़की के साथ क्राइम हुआ, वह क्राइम पर्दे उसके ऊपर पर्दा डाल दिया।
हम्म हम्म हम्म
और यहां पर आप सिद्दीक कप्पन जैसे एक जर्नलिस्ट को जो वहां मौके वारदात पे जाने की कोशिश कर रहा है, एक शब्द नहीं लिखा। और उससे भी शर्मनाक बात अभिसार ये जो हमारा लीगल सिस्टम है, जो डेरा सच्चा के राम रहीम को पैरोल पे पैरोल देता है लगातार, यहां पर सिद्दीक कप्पन जेल से बाहर नहीं आ पाए, उनकी मां का निधन हो गया, निधन हो गया जी।
हम्म लगातार लगातार, हाँ। मैं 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 एक ऐड ऐड करना चाहूंगा, आप जो कह रही हैं ये अपने आप में कितनी शॉकिंग बात है। इस पूरे प्रकरण में हमार हमारी अदालतें किस तरह से सुस्त, I hope I can use the word सुस्त, क्योंकि जिस जो एक्शन उनका था पूरा इस मामले में, जिस सुस्ती से उन्होंने पूरी कार्रवाई की, और दूसरी तरफ ये अपराधी मीडिया।
बिल्कुल।
मैंने अक्सर अपने शोज में उर्मिलेश जी इस मीडिया के लिए, हाँ
और मीडिया लाइव कर रहा है, ये इन बलात्कारियों को ये मीडिया लाइव कवरेज दे रहा है। मैं कह रही हूँ जब बलात्कारी आ रहे हैं इनका लाइव कवरेज हो रहा है।
आप आप जानते हैं, हाँ हाँ
जब मीडिया BJP के नेता मेयर छूने जा रहे हैं पैर, तो मीडिया लाइव दिखा रहा है।
हाँ,
और यहाँ पर सिद्दीक कप्पन पर बोलने की हिम्मत नहीं है मीडिया में।
मैं मैं आपको बिल्कुल मैं आपको बतलाना चाहूंगा, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि जी न्यूज का मैं कवरेज नहीं भूला हूं हाथरस पर, जहां वो लोग इसे ऑनर किलिंग बता रहे थे और उस उस पूरे मामले में उसके भाई को घसीटने की कोशिश कर रहे थे।
यस,
जी।
बिल्कुल।
कितना शर्मनाक मीडिया है ये, कितना बेहुदा मीडिया है ये।
और सोचिए जब हम गए थे, नहीं नहीं देखिए जब हम वहां गए थे, वहां मैं हाथरस में जब परिवार से मिली, चार फैमिलीज हैं जो वाल्मीकि समाज की हैं, और वो कह रहे थे कि हमें ही मारने की कोशिश हो रही है, आपका मीडिया हमें ही लगातार एक विलन के तौर पे दिखा रहा है।
मगर और और देखिए ऐसे में हाँ हाँ हम्म हम्म
उसकी भाई भाभी जिस तरह से खौफजदा थे, ये एक क्राइम है जो मीडिया ने किया और जो जस्टिस नहीं मिला 28 महीने तक रहे।
हम्म हम्म तो ऐसे में उर्मिलेश जी, ऐसे में उर्मिलेश जी, अगर हम इस मीडिया को रेडियो रवांडा करते कहते हैं, अगर हम इसकी तुलना हिटलर के जमाने में गोएबल्स से करते हैं, तो अतिशयोक्ति तो नहीं है।
देखिए, जनता में बड़ा बड़ा जो हिस्सा जनता का है आज, भले ही वो टीवी देखने के लिए अभिशप्त हो, क्योंकि उसके पास और कुछ है नहीं।
हम्म हम्म
आप यहाँ तो अखबार भी मिल जाता है अंग्रेजी का, वेबसाइटें भी हम खोल लेते हैं, लेकिन गांव में, सुदूर गांव में लोग टेलीविज़न देखने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। उनके पास मनोरंजन के भी और साधन अब नहीं है।
हम्म
पहले जैसे नाटक उटक भी गाँव में नहीं हो रहे हैं।
जी
तो हमारा ये कहना है कि जब कभी मैं मीडिया पर अपनी पोस्ट लिखता हूँ, Facebook पर या Twitter पे, पे आता हूँ, लोग जो कमेंट लिखते हैं वो किसी पढ़े लिखे मीडिया आलोचक से भी ज़्यादा समझदारी भरा होता है। वो कहते हैं साहब ये मीडिया क्यों कह रहे हैं इसको, ये न तो गोदी मीडिया है न तो टीवी पुरम है।
हम्म
दरअसल ये मौजूदा जो रूलिंग क्लास है उसका ये एक तरह से हथकंडा है, उसका ही एक मशीनरी है, उसका ही एक टूल है।
हम्म ठीक है,
इसको आप टूल कहिए रूलिंग क्लास का।
हम्म
ये बात आम आदमी भी आजकल गांव में, कस्बे में बैठा समझ रहा है।
चलिए चलिए अब अब हम रुख करना चाहेंगे अपने तीसरे मुद्दे का।
तो ये हालत हो गई है।
जैसे कि आप जानते हैं आम बजट आया और ये कहा जा सकता है कि लोकसभा चुनावों से पहले ये आखिरी संपूर्ण बजट होने वाला है, संपूर्ण बजट। मगर अगर आपने देखा होगा इस बजट में कुछ चीजें सामने उभर कर आई हैं। मसलन अगर कृषि क्षेत्र में कहें तो 2022-23 में एक लाख इक्यावन हजार पांच सौ इक्कीस करोड़ बजट था, वो करीब पांच फीसदी कम हो गया है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना वो बारह फीसदी कम हो गई अगर पिछले साल की तुलना में देखें। वही पीएम किसान की बात है, मनरेगा की बात करें तो तिहत्तर हजार करोड़ बजट था 2022-23 में, वो कम हो गया साठ हजार करोड़। बड़ा प्रश्न ये कि आखिर ये चुनावी बजट क्यों नहीं है? ये अपने आप में दिमाग में कई सवाल, शकुशुबा पैदा कर रहा है। क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी आपसे शुरुआत करना चाहेंगे।
अब सर अभिसार, मैं समझता हूं कि ये बजट चुनावी बजट के रूप में इसको कहा जाना चाहिए था, लेकिन ये चुनावी बजट नहीं है। इसमें जनता की परवाह नहीं की गई है। आमतौर पे बुरी बुरी सरकारें भी चुनाव से ऐन पहले जो बजट लाती थी वो काफ़ी लोकप्रिय बनाने की कोशिश करती थी, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, सिवाय इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी ध्यान दिया गया है। इसको अगर आप कहें तो थोड़ा बहुत कह सकते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर से आप किसानों को, आम मजदूरों को, आम लोगों को आप नहीं खुशहाल कर सकते। तो मुझे लगता है कि मोदी सरकार ने ये मान लिया है कि बजट चाहे जैसा भी पेश करो, चुनाव तो हम ही जीतेंगे।
भाषा, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि ये जुमला बजट है। इस जुमला बजट ने अपना एजेंडा सेट किया है और इसकी सबसे ताजा मिसाल है कि सीवर और सेप्टिक टैंक में मौतों के बारे में हमारी वित्त मंत्री ने कहा कि अब main hole to machine hole, यानी एक तरफ आपने उनकी स्कीम का पैसा खत्म कर दिया जो पुनर्वास की स्कीम थी, आपने मनरेगा का पैसा खत्म किया, हेल्थ का पैसा खत्म किया, शिक्षा का पैसा खत्म किया, किसानों पे मार मारी, और उसके साथ साथ आपने जुमले के तौर पर 200 योजनाओं को प्रमोट कर दिया ताकि आपको लगे कि आपका वोट बैंक इंटैक्ट रहे। मध्यम वर्ग के लिए आपने तमाम जुमले फेंक दिए हैं। मुझे लग रहा है इन जुमलों पर ही सरकार खेलने जा रही है इस साल। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पे?
इस मुद्दे पर मेरा पंच है रहस्य। जी हां, यह रहस्य अपने आप में दिख रहा है, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं मोदी सरकार समझती है कि मिडिल क्लास को तो हम डिबेट दे दें, रिबेट ना भी दें तो चलता है, डिबेट दे दें और डिबेट से ही खुश हैं। मगर ये अपने आप में रहस्य है कि अगले एक साल में ऐसा क्या करने वाली है मोदी सरकार कि उसे लगता है कि वो चुनाव जीत जाएंगे। तो इसका जवाब है जनवरी में राम मंदिर के कपाट खुल रहे हैं, पूरी तरह से धर्मांधता जो है वो हावी हो जाएगी प्रचार तंत्रों में और भाजपा को कहीं ना कहीं जीत का रास्ता यहीं से दिखलाई देगा। उर्मिलेश जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरकार के अधिकारी ने एक बहुत ही हास्यास्पद बयान दिया था मनरेगा को लेकर, यानी कि मनरेगा में जो बजट कम किया गया है उसको लेकर भी ये सरकार ऐसे अनाप शनाप बयान दे सकती है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते।
देखिए, मैंने फाइनेंस सेक्रेटरी को सुना इस पर, बाई चांस वो अंग्रेजी के एक चैनल पर इंटरव्यू दे रहे थे और अंग्रेजी के कुछ एक चैनल ऐसे बचे हैं जो अभी भी ठीक ठाक कभी कभी डिबेट करा लेते हैं। तो सेक्रेटरी साहब कह रहे थे कि देखिए, मनरेगा में कटौती बजट की जो हमने की है वो बड़ा लॉजिकल है, क्योंकि मनरेगा के लिए लोग नहीं आ रहे हैं काम पर, अब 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 वो अब शहरों की तरफ जा रहे हैं, दूसरे कामों में जा रहे हैं। तो पता वो चला कि एक प्रोफेसर को उन्होंने बुलाया था और प्रोफेसर साहब ने कहा कि जो रिसर्च हुई है उनके विश्वविद्यालय की, जो देश का बहुत रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है प्राइवेट सेक्टर में, और उस रिसर्च में ये पता चला है कि मनरेगा के लिए तलाश में जो रोजगार के लिए जाते हैं मजदूर, उनकी एंट्री नहीं की जा रही है।
हम्म। हम्म।
बड़े पैमाने पर जैसे सौ मजदूर गए तो सौ में हार्डली सिक्सटी की या फिफ्टी की की जा रही है, शेष की की ही नहीं जा रही है, ताकि आंकड़ों में सरकार दिखा सके कि साहब हमारे लोग यहाँ लोग नहीं आ रहे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
एक तो ये बात। दूसरी बात देखिए, इस समय जो आपने सवाल उठाया, इस समय हमारे देश में न सिर्फ मनरेगा का बजट एलोकेशन बढ़ाया जाना चाहिए था, बल्कि किसान जो इतनी तबाही में है, इतनी परेशानी में है, आपने उनके जितने जी जी।
हम्म। मैं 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 किसान के अलग से बात करूंगा। मैं भाषा किसान पर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि किसान संगठन पूरी से पूरी तरह से नाराज हैं। मुझे लगता है कि किसान आंदोलन आंदोलन को लेकर मोदी जी अब तक उन्हें माफ नहीं कर पाए। मैं क्या अगर मैं ये कह रहा हूं कि उसको लेकर एक नाराजगी जाहिर की है सरकार ने, क्या वो अतिशयोक्ति होगी?
देखिए, अब किसान आंदोलन के जो लोग हैं और किसान जो अभी जमीन पे भी उतरे हुए हैं, दोबारा से आंदोलन शुरू हो रहा है, उनका मानना है कि बदले का बजट है।
हम्म।
मोदी जी ने उनसे बदला लिया क्योंकि उन्होंने 2019 के बाद से पहला पहला मौका था जब मोदी जी को अपने कदम वापस खींचने पड़े, इसलिए बदला लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यहाँ पर आप ये भी ध्यान दीजिए अभिसार कि सिर्फ किसान पर तो बदला लिया ही, क्योंकि बजट पहली बार इतने भीषण संकट में, हमें नहीं भूलना चाहिए कि कोरोना के समय इस देश को बचाने का काम देश के अन्नदाता ने किया था, सारी कीमत चुकाकर, और वो जब एमएसपी की मांग कर रहा है, सारी चीजों की मांग कर रहा है, आप बजट कम करें।
हम्म।
लेकिन मैं आपकी बात से सहमत इसलिए नहीं हूं जो आप कह रहे हैं कि कुछ और करने वाले हैं।
हम्म।
आप देखिए कि इसी बजट में उन्होंने जो इक्यावन करोड़ लोगों को राशन देने की बात की है, और वो एक बहुत बड़ा, मैंने उत्तर प्रदेश में चुनाव के समय देखा कि फ्री का राशन एक बहुत बड़ा चुनावी टूल होता है सरकार के पक्ष में जाने का, जो ये गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरह से अनगिनत औजार इसमें मौजूद हैं। और हमें नहीं भूलना चाहिए, मोदी सरकार सिर्फ बजट पे नहीं चलती, बीच-बीच की जो घोषणाएं करती है, और बजट सेशन में अभी और घोषणाएं होने की उम्मीद है, और इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो पैसा फेंका जा रहा है, इसके जरिए अपने लोगों को और पैसा पहुंचाना और बिल्डिंग विकसित करना, ये सारी योजनाएं इनकी हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है, हम्म। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और उर्मिलेश आपका। इंडिया की बात में बस इतना ही। आप सबसे मेरी अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।